हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे muharram में बनने वाला बहुत ही टेस्टी और इजी sharbat की recipe. ये बहुत टेस्टी बनती है, ज़रूर ट्राई करिएगा। और recipe पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए बनाते हैं muharram वाला doodh ka sharbat. तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है एक बोल और एक टीस्पून मैं ऐड करी हूँ तुक मलंगा, इसको बेसिल सीड्स भी कहा जाता है। थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। ये sabja के बीज होते हैं, इसको पानी में एटलीस्ट आपने पंद्रह मिनट के लिए सोक कर लेना है ताकि ये फूल जाए। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे एक पैन चढ़ा दिया है। हम बना लेंगे चाशनी, क्योंकि चीनी कच्ची नहीं रहनी चाहिए, इसलिए हमेशा चाशनी बनाकर ही ऐड करें sharbat में, कच्चा ऐड नहीं करें। आधा ग्लास पानी और आधा ग्लास ऐड कर दिया है, सॉरी आधा कप मैंने ऐड किया है चीनी। दो बूंद ऐड कर लेंगे kevera essence और साथ में ऐड किया है थोड़ा सा इलायची का पाउडर। आप चाहें तो इलायची पाउडर स्किप कर सकते हैं या फिर kevera essence को स्किप कर दें, सिर्फ इलायची भी ऐड की जा सकती है। मैं यहाँ पे फूड कलर ऐड कर रही हूँ। तो ये मैंने लिया है रोज़ कलर। अगर आप चाहें तो कलर स्किप कर सकते हैं, तो इससे जो आपके sharbat का कलर है वो बिल्कुल वाइट सा होगा। और इसको हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम आपने थोड़ा सा मीडियम ही रखना है और बीच-बीच में चला लें ताकि चीनी जो है वो नीचे लग के जले नहीं। इसमें हमने कोई भी एक या दो तार वाली चाशनी बिल्कुल भी नहीं बनानी है। जितना चीनी था उतना ही पानी ऐड कर लें और सारी चीज़ें ऐड करके मिक्स कर लें। बस अच्छे से उबाला आ जाए, चीनी बिल्कुल ही मेल्ट हो जाए तो चाशनी तैयार है। गैस का फ्लेम आपने ऑफ़ कर लेना है और चाशनी को हम साइड में रख देंगे। इसको हमने थोड़ा ठंडा कर लेना है, गरम-गरम चाशनी ऐड नहीं करनी है। यहाँ पे मैंने लिया है 1/2 लीटर दूध। अगर आप एक लीटर का बना रहे हैं तो सारे इंग्रेडिएंट डबल कर लें। मैंने यहाँ पे उबाल के ठंडा किया है दूध को, आप चाहें तो कच्चा दूध भी ऐड कर सकते हैं। sabja के बीज अच्छी तरह से फूल गए थे, वो सारा ऐड कर लें। चाशनी जो हमने बनाई थी वो भी हमने इसमें सारा ऐड कर लेना है। चाशनी ऐड करते के साथ बहुत अच्छा कलर आ गया है। बारीक कटा हुआ बादाम और पिस्ता लिया था मैंने। आप चाहें तो स्किन पील करके उसको बारीक स्लाइस कर सकते हैं, मैंने ऐसे ही कर लिया है। और ये हमारा sharbat बनके तैयार है। फ्लेवरिंग के लिए पहले ही हमने इसमें kevera और इलायची ऐड कर ली थी, तो ये वैसे पीने में बहुत टेस्टी लगता है। आप चाहें तो कुछ बर्फ़ के टुकड़े ऐड कर लें, थोड़े से गुलाब की पंखुड़ियाँ ऐड कर लें, तो इससे ये देखने में बहुत अच्छा लगता है। आप चाहें तो बड़े मटके में इसको सर्व कर सकते हैं, उसमें ये ठंडा भी रहेगा। तो सर्व कर लेते हैं इसको ग्लास में। तो ज़रूर ट्राई करिएगा, muharram पर आप इसको ज़रूर बनाइएगा। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो हमेशा की तरह recipe को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलूंगी एक और नई recipe के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care. Bye.